Hi friends, welcome back to my channel. Friends, हम लोग डील कर रहे थे डिप्रिसिएशन को लेकर। हम लोग PGBP में हैं, हमने डिप्रिसिएशन को लेकर डील किया था। डिप्रिसिएशन को लेकर मैंने 8-10 क्लासेस किए, थोड़ा सा बोरियत आ गई होगी, तो आज हम लोग डिप्रिसिएशन को लेकर डील नहीं करेंगे। डिप्रिसिएशन खत्म नहीं हुआ, डिप्रिसिएशन में आगे एक्चुअल कॉस्ट Section 43(1 पेंडिंग है, Section 38(2 पेंडिंग है। डिप्रिसिएशन के अभी और 5-6 क्लासेस होंगे, बट कुछ ब्रेक लेते हैं और आज के क्लास में हम लोग डील करेंगे Section 29, Section 30 एंड Section 31. तो today is day 15, today is day 15 and today's topic of discussion is Section 29, Section 30 and Section 31. Till the time we have discussed Section 28, अभी तक हम लोग ने Section 28 किया था, डिटेल में किया था। Section 28 चार्जेबिलिटी को लेकर है। उसके बाद मैं Section 32 में आ गया था, Section 32 में आ गया। हमने Section 32 में Section 32 1 2 किया था जो नॉर्मल डिप्रिसिएशन होता है। Section 32 1 2 ए किया था जो आपका एडिशनल डिप्रिसिएशन है। इसके अलावा हमने Section 43 6 किए थे जो आपका WDB को लेकर डील करता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डील करेंगे Section 43 1 जो एक्चुअल कॉस्ट को लेकर डील करता है। फिर हम लोग डील करेंगे Section thirty, 38 2 जो आपका यदि एसेट से partly used for profession partly used for personal होता है, उस केस में क्या इंप्लीकेशन होंगे। और उसके बाद हम लोग डील करेंगे Section 43 ए जो आपका फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन क्या होता है। तो अभी इतना बाकी है, अभी हम लोग हाफ जर्नी कवर किए हैं, अभी हाफ जर्नी हमारा बाकी है, हाफ जर्नी हमारा बाकी है। तो so stay connected with my channel. मैं आपको जो बता रहा हूँ बहुत डिटेल में लेके जा रहा हूँ ताकि आपके अंडरस्टैंडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो और आप इसका एग्जाम में अच्छा से अप्लाई कर पाए और कोई क्वेश्चन आपसे मिस नहीं होना चाहिए। मेरा सिर्फ एक ही पर्पस है ताकि आपको जो भी आपके tax में जो भी इश्यूज हैं उसको आप सॉल्व कर पाओ, उसको आप समझ पाओ, और मेरा कोई मोटिव नहीं है। यदि कुछ वीडियो में कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको समझ नहीं आते हैं, you can write on the comment box. I love to read your comment and give reply on that. So without taking much time, I just start Section 29, then Section 30 and Section 31. What about Section 29? Section 29 क्या बोलता है? Section 28 कहता है कि चार्जेबिलिटी को लेकर Section 29 बहुत ही छोटा सेक्शन है। Section 29 आपको डील करता है कि PGBP tax how computed, PGBP income किस तरीके से हम लोग कंप्यूट करते हैं, Section 29 उसको लेकर डील करता है। PGBP income how computed, how to compute PGBP income, how to compute PGBP income under the head section 28 to section 43D। जो PGBP है आपका, ये Section 28 से लेकर Section 43D तक है। तो हम लोग किस तरीके से इनकम फ्रॉम PGBP कंप्यूट करेंगे, ये Section 29 कहता है कि हम कंप्यूट करेंगे by applying Section 28 to Section 43D। आइए अब हम लोग देखते हैं Section 30। ये आपके, इसके ऊपर आप लोग इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं। थोड़ा सा हम लोग डिप्रिसिएशन से हट गए, बट देखिए अच्छा लगेगा। इतना दिन से डिप्रेशन करते करते हमको लगा कि शायद आपके मन में ये आ रहा होगा कि बस हो गया, पक गए हम लोग, इसलिए थोड़ा सा, थोड़ा सा हल्का सा चेंज होते हैं। और आज हम लोग डील करेंगे Section 30 को लेकर। Section 30 क्या डील करता है? Section 30 डील करता है rent, rates, repairs, taxes, insurance of building. आप यदि बिजनेस कर रहे हो, आप यदि बिजनेस कर रहे हो तो आपने जो बिल्डिंग रेंट पर लिया है उसके ऊपर जो भी खर्चा आप पे कर रहे हो वो आपका अलाउेबल एक्सपेंडिचर है। Section 30 इसी को लेकर डील करता है। Section 30 इसी को लेकर डील करता है। Section 30 कहता है कि जो भी आप पेड करते हो, जो भी आप पेड करते हो, पेमेंट ऑफ रेंट रेट्स, जो भी आप रेंट पे करो, जो भी आप रेट पे करो, जो भी रिपेयर्स पे करो, रेट क्या होता है, कितने बार ऐसे होते हैं कि रेट पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होता है, तो ये आपका रेट्स हो गए। कितने ऐसे होते हैं जो आपका रेंट पे करना पड़ता है, जो आपका रेंट पे करना पड़ता है कि से फॉर एग्जांपल 50,000 रुपीज पर मंथ रेंट हो गया, या ऐसा हो सकता है कि rent is, uh, suppose 5 rupees per square feet, something like that, ऐसे आपका ये रेट्स हो गया। तो रेंट रेट्स क्या होते हैं, जो भी आप बिल्डिंग के लिए पे कर रहे हो रेंट रेट्स। आप ये मानिएगा कि इस एक्ट में लिखा है पेड, इस एक्ट में लिखा है पेड, पेड जहां कहीं भी काइंडली नोट कर लीजिएगा, जहां कहीं भी एक्ट में पेड लिखा है, पेड का मतलब पेएबल भी होता है। Please note, please note in act, not only at this time, जहां कहीं भी आप पूरे एक्ट में, पूरे income tax एक्ट में जहां कहीं भी आप देखिएगा कि पेड लिखा है, इसका मतलब हो गया paid and payable also, paid and payable also. In act wherever word, wherever Word paid is written, it means payable also, it means payable also. Paid कब होता है? पेड तब होगा जब आप कैश बेसिस पर करते हो। और पेएबल कब होता है? पेएबल तब होता है जब आप accrual basis of accounting follow करते हो, जब आप accrual basis of accounting follow करते हो। तो आप यदि रेंट पे कर रहे हो तो ये आपका अलाउेबल एक्सपेंडिचर है Section 30 में, ये आपका अलाउेबल एक्सपेंडिचर है Section 30 में। आइए अब आपका देखते हैं रिपेयर्स को लेकर, अब देखते हैं रिपेयर्स को लेकर। मैंने क्या कहा था, Section 30 डील करता है rent, rates, repairs, taxes, insurance on building. Section 30 building को लेकर डील कर रहा है। अभी देखिए, आप यदि रिपेयर्स पे करते हो, आप यदि रिपेयर्स करते हो तो जो भी आप रिपेयर्स पे करोगे, जो भी आप रिपेयर्स पे करोगे वो आपका अलाउेबल एक्सपेंडिचर होगा। लेकिन देखिए एक बात, रिपेयर्स दो तरह के होते हैं, रिपेयर्स दो तरह के होते हैं। पहला रिपेयर्स आपका क्या हो गया, पहला आपका एक आपका हो गया कि यदि आपने खुद अपना, यदि आपने यदि रूम भाड़े पर लिया तब एक रिपेयर्स हो गया। दूसरा हो गया कि आप ऑनर हो, आप भाड़ा पर नहीं लिए हो, आप जिस बिल्डिंग में काम कर, जिस बिल्डिंग में आपका ऑफिस है वो आपका अपना ऑफिस है और आप अपने ऑफिस का रिपेयर कर रहे हो, दोनों केस है, समझ गए। तो यदि पहले हम लोग ऑनर को लेकर डील करते हैं, यदि आपका ऑफिस अपना है तो क्या होगा, आपका ऑफिस यदि अपना है तो एक्सपेंडिचर दो तरह के हो गए, एक आपका हो गया रिवेन्यू और दूसरा आपका हो गया कैपिटल। यदि आपका ऑफिस अपना है तो जो रिवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग एक्सपेंडिचर मान लेंगे और एक्सपेंडिचर मान लेंगे और वो आपका अलाउड हो जाएगा, वो खर्चा आपका अलाउ हो जाएगा Section 30 में, Section 30 में आपका अलाउ हो जाएगा। और जो रिपेयर आपने कैपिटल नेचर का किए हो, जो रिपेयर आपने कैपिटल नेचर का किए हो, ये आपका पार्ट ऑफ बिल्डिंग हो जाएगा और आपके ब्लॉक में ऐड हो जाएगा, ये आपका पार्ट ऑफ बिल्डिंग में आ, आ जाएगा और that is added to your block, और ये आपके ब्लॉक में ऐड हो जाएगा। समझ गए। यदि आप ऑनर हो, आप यदि ऑनर हो बिल्डिंग के जिसमें आप बिजनेस कर रहे हो और उसमें यदि आप रिपेयर कर रहे हो तो expenditure are of two types, revenue and capital. If you did revenue expenditure, if you did revenue expenditure, then that expenditure is allowed under section 30. But if you but if you did capital expenditure, then that is the part of building and will be added in the, uh, will be added in the WDB of the block. वो WDB of block में ऐड हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अभी देखिए सेम कहानी आ गया टेनेंट वाले केस में, सेम कहानी आ गया टेनेंट वाले केस में। पहला क्या आ गया, पहला आपका हो गया रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और दूसरा आपका हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब बताइए यदि आप रिवेन्यू एक्सपेंडिचर करते हो सॉरी एक्सपेंडिचर, हाँ। तो अब क्या हो गया, revenue expenditure and capital expenditure. अब इस केस में क्या हुआ था, इस केस में जो रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, बहुत सारे कोर्ट ने अलाउ कर दिया कि ये तो खर्च में, ये तो खर्चा में अलाउ होगा ही, बट क्या ये अलाउ होगा, क्या ये खर्च माना जाएगा, क्या ये खर्च माना जाएगा? तो बहुत सारे कोर्ट ने कह दिया कि ये डिडक्शन इसका मिल जाएगा, डिडक्शन अलाउड। ये आपके बहुत सारे कोर्ट के जजमेंट आ गए, बहुत सारे कोर्ट के जजमेंट आ गए कि जो भी आपका खर्चा, जो आप जिस बिल्डिंग पर भाड़े पर रहते हो, रहते नहीं, जिस बिल्डिंग पर बिजनेस करते हो वो भी रेंटेड बिल्डिंग है, यदि उस रेंटेड बिल्डिंग में एज अ टेनेंट यदि उसमें आप कैपिटल रिपेयर्स करते हो या रिवेन्यू रिपेयर्स करते हो, जो भी एक्सपेंडिचर करते हो रिपेयर्स को लेकर, आइदर इन कैपिटल और revenue, both should be allowed as a deduction under section 30। ये आपके कोर्ट के जजमेंट आ गए, ये आपके कोर्ट के जजमेंट आ गए, बट ये जजमेंट गलत था। वैसे कोर्ट के जजमेंट पर हम कुछ बोल नहीं सकते, बट फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये जजमेंट पसंद नहीं आया, फाइनेंस मिनिस्ट्री को जजमेंट पसंद नहीं आया और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्या किया, अमेंडमेंट किया। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अमेंडमेंट किया। ये अमेंडमेंट कब ऐड किया गया, ये अमेंडमेंट ऐड किया गया इन द ईयर 1988। कितना पुराना बात है, बता देखिए कितनी पुरानी बातें हैं। ये आपका अमेंडमेंट किया गया through the finance act 1988। Finance act 1988 के थ्रू एक अमेंडमेंट किया गया और एक एक्सप्लेनेशन ऐड किया गया, explanation 1 to section 32(1 explanation add किया गया। इस, इस एक्सप्लेनेशन में क्या बोला गया कि जो भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो ऑन बिल्डिंग, जो भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो ऑन बिल्डिंग, हम उसको मानेंगे डीम्ड बिल्डिंग। हम उसको क्या मानेंगे, हम उसको डीम्ड बिल्डिंग मानेंगे और उसके ऊपर आपका डिप्रिसिएशन अलाउ होगा, वो पार्ट ऑफ द बिल्डिंग का ब्लॉक होगा और, और आपका वो बिल्डिंग, वो जो, जो भी आप एक्सपेंडिचर किए हो वो कॉस्ट में वो आपके डब्ल्यू डी में, में एम्बेडेड हो जाएँगे और वो मिलते रहेंगे आपको डिप्रिसिएशन के रूप में, वो खर्चा आपका अलाउ होगा डिप्रिसिएशन के रूप में। समझ गए। देखिए क्या था, एनी कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या ऐड किया गया था। मैं आपको एक्ट की लैंग्वेज नहीं बोल रहा हूं, मैं आपको पहले भी ब-, बहुत बार मैं एक्ट की लैंग्वेज नहीं कहता, मैं आपको अपनी भाषा में सिंपल टर्म में आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूं। देखिए क्या इसमें ऐड किया गया था उसका मैं समरी बोल रहा हूं। क्या लिखा गया था, any capital expenditure, any capital expenditure, लिखिए आप लोग भी लिखिए, any capital expenditure, any capital expenditure on rented property, on rented property, on rented property shall be treated as, any capital expenditure on rented property shall be treated as deemed building, shall be treated as, shall be treated as deemed building, and depreciation is allowed. Depreciation is allowed, and the cost of such expenditure, such capital expenditure shall be added to the WDV of the block of assets. लिख लीजिए आप लोग, मैं नहीं लिख रहा हूं, लिखिए आप लोग। And any capital expenditure on rented property shall be treated as deemed building, and the cost and the expenditure on such capital expenditure shall be added to the WDV of the block, and the deduction is and the depreciation is allowed, and the depreciation is allowed, depreciation is allowed. देखिए ये कब लाया गया था, ये एक्सप्रेशन आपका लाया गया था फाइनेंस एक्ट 1988 में। उस टाइम में बहुत सारे कोर्ट ने जजमेंट दिए थे कि जो भी रेंटेड प्रॉपर्टी पर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो या कैपिटल एक्सपेंडिचर हो, सभी के ऊपर आपको छूट मिल जाएगा, सभी के ऊपर आपको छूट मिल जाएगा। उस जजमेंट को ओवररूल करने के लिए, उस जजमेंट को ओवररूल करने के लिए फाइनेंस एक्ट 1988 में अमेंडमेंट किया गया और एक एक्सप्लेनेशन ऐड किया गया था। एक बात और, एक बात और क्या होता है, ये कैपिटल, ये आपका कैपिटल गेन का पार्ट में थोड़ा सा आपको बोल रहा हूँ, जस्ट आप समझिए और फिर उसको इग्नोर कीजिएगा। मैं जब कैपिटल गेन में जाऊंगा तो मैं फिर से आपको बताऊंगा कि यदि आपका जो आपका प्रॉपर्टी आपने रेंटेड दिए हुए हैं और उसको खाली करवाने के लिए, टेनेंट को खाली करवाने के लिए, प्रॉपर्टी को वैकेट करवाने के लिए जो भी आप एक्सपेंडिचर पे करते हो वो आपका कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट ऑफ बिल्डिंग का पार्ट में आ जाएगा, वो आपका कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट का पार्ट बना जाएगा। कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट हम लोग कैपिटल गेन में करते हैं कि फुल वैल्यू कंसिडरेशन से expenses on transfer, cost of acquisition और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को लेस करते हैं। तो जो भी आप खर्चा कर रहे हो बिल्डिंग को वैकेट कराने के लिए, टेनेंट को आप हटा रहे हो, बदले में कुछ पे कर रहे हो, टेनेंट घर नहीं छोड़ रहा, तो जो भी आप एक्सपेंडिचर कर रहे हो to vacate the property, that expenditure is treated as cost of improvement in the hands of owner of the property. वो कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट में लेकर उसको कैपिटल गेन में उसका बेनिफिट मिलेगा। एक बार मैं आपको फिर से इस रिपेयर के ऊपर बोल देना चाहता हूँ। रिपेयर क्या हो गया, रिपेयर क्या हो गया, रिपेयर में आपका दो तरह के रिपेयर हो गए, टेनेंट और ऑनर। टेनेंट और ऑनर, यदि आप ऑनर ऑफ द बिल्डिंग हो उस केस में जो आप रिपेयर करते हो, जो आप रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करोगे उसके ऊपर एक्सपेंडिचर अलाउड होगा, और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर करोगे वो पार्ट ऑफ बिल्डिंग माना जाएगा और वो आपके डब्ल्यू डी वी में ऐड होगा, डब्ल्यू डी वी में वो ऐड हो जाएगा। वहीं यदि आप रेंटेड प्रॉपर्टी पर हो और उस समय यदि आप रिपेयर करते हो तो जो आपने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है वो तो खर्चा माना जाएगा, वो तो एक्सपेंडिचर माना जाएगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माना जाएगा, वो एक्सपेंडिचर अलाउ होगा। और जो आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है वो आपका डीम्ड बिल्डिंग माना जाएगा, वो आपका डीम्ड बिल्डिंग माना जाएगा एज पर फाइनेंस एक्ट 1988।
और क्या किया गया था फाइनेंस एक्ट 98 में? एक्सप्लेनेशन 1 टू Section 32 1 को ऐड किया गया था और कहा गया था कि जो भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करोगे on rented property shall be treated as a deemed building and depreciation is allowed, depreciation is allowed. एक बात आप और समझ कर रखिए, क्या होता है ना कि जो ये रिपेयर्स करते हो ये should be as per the tenancy agreement. जो आपने एग्रीमेंट किया है उसके हिसाब से ये रिपेयर खर्च होना चाहिए, उसके हिसाब से रिपेयर होना चाहिए। तो यदि आपके एग्रीमेंट में दिया हुआ है कि जो रिपेयर का पार्ट है वो टेनेंट करेगा, तभी आपको Section 30 का बेनिफिट मिलेगा। यदि, यदि ऐसा है कि रिपेयर का जो कॉस्ट है वो टेनेंसी एग्रीमेंट में नहीं लिखा हुआ है कि टेनेंट बियर करेगा, तो ये आपको Section 30 में अलाउ नहीं होगा, बट ये आपको अलाउ होगा Section 43(1 में। इसको हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में डील करते हैं। देखिए मैंने क्या कहा था, जो आप रिपेयर किए हो, repair should be a part of tenancy agreement. यदि रिपेयर टेनेंसी एग्रीमेंट का पार्ट है तभी आपको खर्चा अलाउ होगा। यदि रिपेयर टेनेंसी एग्रीमेंट का पार्ट नहीं है तो ये आपका खर्चा अलाउ नहीं होगा Section 30 में, ये अलाउ होगा Section 37(1 में। सेक्शन, Section 37(1 में प्लीज नोट लिखिए, आप लोग लिखिए और प्लीज लिखिए, if repairs is not as per tenancy agreement, then expenditure, then expenditure on repairs are not allowed under section 30, but it is allowed under section 37(1। देखिए 37 में क्या लिखा है, 37 में लिखा है कि जो कोई भी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है, जो भी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है जो कवर्ड नहीं है इन द एबव सेक्शन, जो 28 से लेकर 30, 43 तक कवर्ड नहीं है, जो आपका माने अब मान के चले कि 28 से लेकर 36 में जो कवर्ड नहीं है वो आपका 37 में कवर होगा, वो 37 में कवर होगा। तो जो यदि आपने रिपेयर किया है और वो टेनेंसी एग्रीमेंट का पार्ट नहीं है, फिर भी यदि आपने रिपेयर किया है तो वो भी आपका पार्ट माना, वो भी एक्सपेंडिचर अलाउ होगा, लेकिन वो आपका एक्सपेंडिचर अलाउ होगा 37(1 में, नॉट इन 30 में, वो आपका 30 में अलाउ नहीं होगा। तो मैंने आपको क्या कहा था, रेंट, रेट्स।
रिपेयर्स, टैक्सेस। अब क्या होता है, टैक्सेस बहुत तरह के होते हैं। जो भी बिल्डिंग के ऊपर tax पे करते हैं, टैक्सेस बहुत तरह के होते हैं। टैक्सेस क्या क्या tax पे करते हैं बताइए तो, टैक्सेस क्या क्या होते हैं? टैक्सेस आपका पहला आपका म्युनिसिपल tax हो सकता है, लोकल tax होता है, म्युनिसिपल tax होता है। जो लोकल बॉडीज है जो tax इम्प्लीकेशन करते हैं प्रॉपर्टी पर, या फिर लैंड रेवेन्यू हो सकता है, तो ये सब जो भी tax एप्लीकेबल होता है ना, इसके ऊपर यदि आप टैक्सेस पे करते हो तो ये जो टैक्सेस पे कर रहे हो वो अलाउेबल एक्सपेंडिचर है under Section 30, under Section 30। But just आप लोग नोट कीजिएगा, फिर इसको भूल जाइएगा, जब मैं जाऊंगा उसमें तो बता दूंगा। But deduction is allowed, deduction is allowed subject to, subject to Section 43B। देखिए Section 43B एक सेक्शन है जो कहता है कि एक्सपेंडिचर तभी आपको अलाउ होगा जब आप एक्चुअली खर्च करो, जब आप एक्चुअली ऑन एक्चुअल बेसिस पर, जब आप उसको पे करो तब अलाउ होगा। इसका मतलब ये हो गया कि टैक्सेस जो, जो हो, जो, जो भी टैक्सेस आप पे कर रहे हो वो अलाउेबल एक्सपेंडिचर कब माना जाएगा? ऑन एक्चुअल पेमेंट बेसिस। जब आपने उसको पे करोगे तभी आप उसको खर्चा मानोगे। यदि म्युनिसिपल tax, म्युनिसिपल tax आ गया और आपने पे नहीं किया, आपने 3 साल का एक साथ में पे किया, तो जिस ईयर में आपने एक साथ में पे किया तीनों साल का, उसी तीनों साल का छूट आपको उस ईयर में मिलेगा जिस साल में आपने पे किया था। समझ में आया? तो टैक्सेस जो होता है वो हमेशा कैश बेस पर होगा। Section 43 इसमें अप्लाई होता है, 43 बी, सॉरी, Section 43 बी अप्लाई होता है। 43 बी जब मैं जाऊंगा, अभी बहुत क्लासेस से बाकी है, जब मैं जाऊंगा 43 बी में तो फिर से इस पॉइंट को लेकर मैं डील कर दूंगा। ऐसे ही आपका इंश्योरेंस हो गया, ऐसे ही आपका इंश्योरेंस हो गया। इंश्योरेंस भी आपका, इंश्योरेंस भी जब आप पे करते हो, वो भी जो बिल्डिंग के ऊपर जो आपने इंश्योरेंस लेके रखा है, जनरल इंश्योरेंस लेके रखा है, वो भी आपको छूट मिलेगा, वो भी आपको छूट मिलेगा अंडर सेक्शन, अंडर Section 30 में, वो भी आपको छूट मिलेगा अंडर Section 30 में। समझ गए? तो 30 के अंदर में क्या क्या आ गया? Rent, rates, taxes, insurance, repairs of building. Building का जो भी आप करते हो, rent, rate, taxes, repairs, insurance, ये सभी का छूट मिलता है आपको Section 30 में, सभी का छूट मिलता है Section 30 में। आइए अब हम लोग नेक्स्ट डील करते हैं Section 31। अब हम लोग नेक्स्ट डील करते हैं Section 31। मैंने आपको एक बताया था कि फाइनेंस एक्ट 1988 में अमेंडमेंट हुआ था। 1988 में क्या अमेंडमेंट हुआ था कि जो भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो on the, on the rented property, उस वो डीम्ड बिल्डिंग का पार्ट माना जाएगा। बट ये law applicable, this law is applicable only for the building, not for the plant machinery. ये प्लांट मशीनरी के लिए एप्लीकेबल नहीं होता। आइए देखते हैं Section 31। Section 31 क्या करता है? Section 31 करता है repairs, and insurance, rent, rates, repairs and insurance, rent, repairs and insurance of plant and machinery, plant and machinery. ठीक है, जो भी आप रेंट, रेट्स, रिपेयर्स जो आप पे करते हो प्लांट एंड मशीनरी पर, उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा? उस केस में पहली बात तो ये मान के चलिए कि पीजी, PGBP में कौन सा एक्सपेंडिचर अलाउ होता है, ओनली रिवेन्यू एक्सपेंडिचर अलाउ होता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर तभी अलाउ होगा जब आइदर लॉ बोल देगा या किसी कोर्ट के जजमेंट से रहेंगे और उस जजमेंट को गवर्नमेंट ने ओवररूल नहीं किया। जैसे मैंने आपको कहा था कि जो कैपिटल एक्सपेंडिचर थे जो टेनेंट वाले प्रॉपर्टी के, वो आपके अलाउ थे। जो रेंटेड प्रॉपर्टी है उसके ऊपर यदि कैपिटल एक्सपेंडिचर ऑन रिपेयर्स करते हो तो वो आपका अलाउ था as per the finance act 2000, वो आपका अलाउ था as per the court judgement, but finance act ने उसको ओवररूल कर दिया और उसको, उसको डब्ल्यू डी बी, उसको ब्लॉक का पार्ट मान के उस पर डिप्रिसिएशन चार्ज करने के लिए कहा। वैसे ही जो रेंट, रेट्स, रिपेयर्स, जो आपका rent, repairs, insurance plant and machinery है, उस पर भी क्या होगा, ओनली रिवेन्यू एक्सपेंडिचर अलाउ है, ओनली रिवेन्यू एक्सपेंडिचर अलाउ है। फिर सेम कहानी होगी इसमें, यदि प्लांट मशीनरी आपकी अपनी है, यदि प्लांट मशीनरी आपकी अपनी है, देख लीजिए प्लांट एंड मशीनरी आपने भाड़े पर नहीं लिया, यदि आपकी अपनी ये रेंट और ये आपका ऑनर है, यदि आप ऑनर हो प्लांट मशीनरी के, उस पर यदि आप रिपेयर करते हो, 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 तो यदि रिवेन्यू करते हो तो क्या होगा, रिवेन्यू क्या होगा, एक्सपेंडिचर अलाउड, खर्चा मान लिया जाएगा Section 31 में, Section 31 में खर्चा मान लिया जाएगा। और यदि आप, अ, कैपिटल करते हो, कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो तो क्या होगा, एडेड टू डब्ल्यूडीबी, डब्ल्यूडीबी में ऐड होगा और डिप्रिसिएशन मिलेगा आपको, और डिप्रिसिएशन आपको मिलेगा। बट यदि रेंटेड है, रेंटेड प्रॉपर्टी पर यदि रिवेन्यू एक्सपेंडिचर करते हो तो क्या होगा, तो ये आपका अलाउड है। जो भी रिपेयर पर खर्च करते हो रेंटेड, सॉरी प्रॉपर्टी में कह रहा था, रेंटेड प्लांट मशीनरी, यदि रेंटेड प्लांट मशीनरी पर यदि आप रिवेन्यू खर्चा करते हो तो वो आपका अलाउ है। बट यदि आप कैपिटल करते हो, यदि आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो ऑन रेंटेड प्लांट मशीनरी, यदि आप कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हो ऑन रेंटेड प्लांट मशीनरी, तो नो ट्रीटमेंट, तब कुछ ही नहीं होगा, तो इसका उपका कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, no expenditure is allowed, no expenditure is allowed, no treatment, तब आपको इसका छूट नहीं मिलेगा, तो आपको इसका छूट नहीं मिलेगा। जो फाइनेंस एक्ट 1988 में जो एक्सप्रेशन इंसर्ट किया गया था, that is applicable only for the building, not for the plant and machinery. वो प्लांट एंड मशीनरी के लिए एप्लीकेबल नहीं था।
तो थैंक यू फ्रेंड्स, हमने रीड किया था Section 29 किस तरीके से कंप्यूट करते हैं 28 टू 43 डी, और फिर मैंने क्या कंप्यूट, फिर मैंने क्या किया था Section 30 जिसमें रेंट, रेट्स, रिपेयर्स, इंश्योरेंस और बिल्डिंग के ऊपर डील किया गया था। हमने जो फाइनेंस एक्ट नाइनटीन एटी, 1988 के थ्रू जो अमेंडमेंट आए, आए थे हमने उसको भी डील किए थे। अब मैंने फिर Section 31 में मैंने डील किया था कि रेंट, रिपेयर्स, इंश्योरेंस और प्लांट एंड मशीनरी, यदि प्लांट एंड मशीनरी का रेंट, रिपेयर्स, इंश्योरेंस होता है तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा, हमने उसको भी डील किया था। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। यदि आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे kindly write on the comment box. I love to read your comment and give reply on that. Thank you friends. Friends, आप मेरे वीडियो में बने रहिए। आपके मैं जो ये कवर कर रहा हूँ वो आपके बेनिफिट के लिए कर रहा हूँ। मैं फुल ca final के सिलेबस को मैं कवर करूँगा और मेरे वीडियो के देखने के बाद आपके कंसेप्ट में क्लैरिटी आएगी। आप जो पहले से आप जहाँ कहीं भी पढ़ाई किए हो, मेरा ये वीडियो आपके कंसेप्ट को ऐड ऑन करेगा। दिस इज माई गारंटी, आपके कंसेप्ट को वो ऐड ऑन करेगा। सो थैंक यू फ्रेंड्स, बने रहिए वीडियो में। Thank you.